प्रीमियम बोर्डिंग ना विकल्प माटे प्रीमियम स्कूल्स एक्जिबिशन द्वारा छला सोड वर्ष थी एक्जिबिशननो आयोचन करवा मा आवेचन त्यारे 22C एक्जिबिशन माँ देशनी टॉप 12 जेटली बोर्डिंग स्कूल चे भागली धो हतो अने तेमनी शेक्षणी कुद कृष्टा, पॉफॉर्मेंस, इंफ्रास्ट्रक्चर अने सुविधा, विद्यासनी पद्धतियो तेमच फी मानखा विशे माही तियापी हदी बहुरी संख्या मा वालियो विद्यार्थियो प्रीमियम स्कूल्स एक्जिबिशन नो लाप लीत होगा तो हम पिछले तीन साल से यहां पर आ रहे हैं और रॉक्वुद्स स्कूल उदैपुर से आ रही हूँ मैं और मैं स्कूल की प्रिंसिपल हूँ डॉक्टर बसुधा नीलमनी और हमारा उद्देश ही यहां से हम लोग बहुत सारे बच्चे आते हैं तो एड्मिशन के लिए लगता है यह फेर तो एड्मिशन के लिए ही हमारा उद्देश होता है यहां पर देखे जो बोडिंग स्कूल में बच्चे को डिसिपलिन आता है बच्चे सीखते हैं तो पेरंस को इतना नहीं पता होता पेरंस को यह नहीं पता होता कि बच्चों को कैसे डिसिपलिन कराना है कैसे डेली रुटीन में बच्चों को लेके आना है सुबह कैसे अगर बच्चों को व्यायाम के क्या करना है तो सब कुछ बोडिंग स्कूल में सेट होता है तो बच्चों का जो सरवांगीन विकास होता है ओवरॉल डेवलपमेंट होता है वो बोडिंग स्कूल में होता है और उसके लिए बहुत जरूरी है कि बच्चे बोडिंग स्कूल में आएं सीखें तो हमारे पास ज बहुता है कि देखिये उसका ऐसा मेरां मेरी आपने से दूरह ही खाहते हैं वह दो चाहते हैं आपने बचोंगे आगे खाहते हैं और होच्छी सब्सक्राइब बड़े शाहर में इपड़ाई तो इसलिए भूट सारे बच्के हैं, जो पेरंट्स है वो आते हैं अपने बच्चों को को बोरिंग स्कुल में दाखिला देने के लिए अर जो जो बच्चों को नहीं आते हैं तो उनके लिए मेरा मेसेज यही है इसलिए प्मॉन को एक आयू के बाद, एक एज के बाद, एक क्लास के बाद, बोरिंग स्कूल में डालें, ताकि उनका पूरा तरीके से ओवरॉल डेवलपमेंट हो, बच्चों में डिसिप्लिन आए, बच्चे कुछ सीखें और बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकें, नहीं हमारा भी ऐस सीबी एसी बोड है, यह कई आईसी एसी बोड होता है, इंटरनाशनल बोड हमारे पास इंटरनाशनल बोड भी है, तो जो पेरेंस यह बच्चों के लिए चाहते हैं, कि वो बहुत अच्छे से सीखें, बहुत सारी चीजें करें, तो उस तरह से वो फिर हमारे मतलब यहां इसे बोडिंग स्कूल को प्रेफरेंस देते हैं, कि उनको बोडिंग स्कूल में डाला जाए बच्चों को. कि आजे लोकोंने स्कूले अलग-अलग शेहरों मा जाऊ नती पड़तू, पण एकज जग्या आटली बदी स्कूल्स, एकज रूफ नी नीचे, बदा स्कूल इंडिया माती जावे चे, बदा स्कूल्स ने मली शके चे, इंफर्मेशन लई शके चे, इवन चोक्राओ भी आ आए एक अदबूत एक्स्पिरेंस रहे चे अमारे हैं, जी बिलकुल घणा बदा वाली हो अमारी पासे आवे चे कि रेसिडेंशल स्कूल एटले शू, एटले अमें एमने समझावे कि चे रेसिडेंशल स्कूल, ए होस्टल स्कूल अच्छे, और त्या अगडित अमारा चो तो ए शक्य चे चोक्राओं भी बोर्डिंग मार रही ने, सारी एवी तालीम लेए शके, एजुकेशन लेए शके, एने एलोकोनों फ्यूचर बनी शके, एले वालियो प्रतिय एवो अन अवेर्नेस न थी, खास्सु बदू अवेर्नेस थाई गयो चे काणके अमने पोताने राजकोट ती घणा बदा स्टूडन्स मले छे, अने ए बदा स्टूडन्स से सु करियू, कि एमना फ्रेंस सरकल मा आज वस्तू स्प्रेड करे छे, एले आजे खुबत सजाग वालियो अमने मलवा आवे छे आराजबनी जे सर्वस रेष्ट उत्तम जे बोर्डिंग स्कूल्स होई जे, इस स्कूल्स ने अमे राजकोट लईना आवे जे, इस स्कूल्स ने प्रिंसेपल, स्कूल ना डायरेक्टर्स, ट्रस्टी गण, स्कूल नो एडमिशन स्टाफ ही या हाजर होई, जे एमनी स्कू शू करीकुलम फॉलो करें जे स्कूल मा शू फैसेलेटी चे किटला वरश जुनी स्कूल चे स्कूल मा कई कई को करीकुलर एक्टिविटीस थाई चे कार्गे बाळक ना सर्वोत्तम विकास माटे बोटींग स्कूल नो बहुत योगदान जे हवे ना समय मां गुजरात थी रा बेरादून बैंगलोर पुने नासिक भूज मैसाना उधैपूर्थ दर एक जगी आधी आवे ली तो आनी साथे साथे पैरेंट्स नी जागरुत्ता माटे अमें पैरेंट्स माटे कॉन्वर्जेशन विद पैरेंट्स एडले एक सेमिनार नो आयोजन करे लू चे कि जे मां प्रश्णों है कि सारी स्कूल नी पसंद की कही रिते करवी पसंद की करती यकते काया मुद्दाव ध्यान मा राखवा ए बदाज माटे नी ओपन इंट्रेक्टिव सेशन चे यमना जे पन कोई प्रश्णों होई सब्सक्राइब केम्रीज बोड मां शों बनावे चे केम्रीज बोड आईबी बोड थी कही रिते अलग छे ये बद्दाज प्रश्णों पुछी चके चे लीडिंग एडुकेशनिस्ट पन आवेला चे अलग-अलग शेहरों मां थी भारत मां थी तो ये बदीज माही तियमन सब्सक्राइब करें अभिभावकोन एज विननती करूं कि आज ये ना उती काले 23 अने 24 तरीखा एग्जिबिशन आपना शहर राजकोट मां थाई रहुचे तो येनों मैक्सिमम आप लाब उठाओ एंट्री फ्री छे सवार अग्यार्थी साथ नों समय चे तो आब चौकस से विजिट करवा आगरा राखो